Hello Jharkhand, welcome to Learners Garage Education. Start करते हैं part number thirty two, topic computer भाषा ज्ञान। पेपर थ्री में ट्वेंटी क्वेश्चन बढ़ने वाला है JSSc CGL के एग्जाम में। बाकी सारे एग्जाम जहां पे भी कंप्यूटर लैंग्वेज से क्वेश्चन आएंगे उसके लिए वीडियो को आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। अब तक पार्ट नंबर थर्टी टू तक आ चुके हैं। अगर आज के लेक्चर को मिला दें तो सारे पार्ट्स को आप लोग विजिट कर लें, आपके एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा यह फ्रूटफुल होने वाला है। हर एक लेक्चर को देखिएगा, आपका जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगा। और पीडीएफ इसका डाउनलोड कर लें, क्विज के लिए टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं, चैनल का नेम सर्च कर लें। उससे पहले एक क्वेश्चन है, what is transition in M S PowerPoint. मेरा जितना भी लेक्चर आप लोग चेकआउट कीजिएगा तो अलग अलग तरह से ट्रांजिशन इफेक्ट आप लोग को देखने को मिला होगा। तो आप लोग अगर पता है कि ट्रांजिशन क्या है या फिर जो ms powerpoint वगैरह यूज करते होंगे तो उनको अगर पता है तो आप लोग आंसर देने की कोशिश कीजिए कि क्या होता है transition. Okay, let's gear up part number thirty two. Question first ही है, what is transition in M S PowerPoint. उससे पहले लाइक से सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि एजुकेशन और मोटिवेशन को आगे बढ़ाते रहना है, ठीक है। What is the transition in M S PowerPoint. M S PowerPoint में ट्रांजिशन क्या होता है? Password protection on the slides, the name given to slides, special effects added to slides या फिर नन ऑफ this. देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, special effects added to slide. जो स्पेशल इफेक्ट स्लाइड में दिया जाता है उसी को ट्रांजिशन बोलते हैं। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ ट्रांजिशन क्या होता है। जैसे कभी मैं अगर स्लाइड को बैक करूँ तो आप लोग को इफेक्ट दिख रहा है ना, पेज को सीधे सीधे मैं नहीं पलट रहा हूँ या नेक्स्ट नहीं कर रहा हूँ। देखिए कुछ इफेक्ट के साथ जो है से पेज पलटा रहा है, इस तरह का ऐसे ऐसे दिख रहा होगा, ऐसे ऐसे हो रहा है, उसके बाद जो है से पेज नेक्स्ट आ रहा है या जो है से प्रीवियस पेज आ रहा है। तीसरा जो इफेक्ट जो होता है ना, इसी को आप लोग ट्रांजिशन देखते हैं। एक तरह एक जो मैं ऐसे पील्स भी काफ़ी ज़्यादा यूज करता हूँ, मेरा लेक्चर देखिएगा बहुत ज़्यादा, तो यहाँ से जो पेज ऐसे पलटाता है, याद है आपका आ रहा है, तो यहाँ से जो पेज पलटाता है तो वो भी इफेक्ट जो है एक ट्रांजिशन इफेक्ट का ही एग्जाम्पल है। अलग मेरा अलग लेक्चर मेरा अगर चेकआउट कीजिएगा तो वहाँ पे अलग तरह से इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो यही है special effects added to slide. जो स्लाइड्स में स्पेशल इफेक्ट ऐड किया जाता है इस तरह का, इस तरह का अलग तरह से भी हो सकता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशन इफेक्ट वगैरह ना। तो ms powerpoint के बारे में बात किया जा रहा है। ms powerpoint तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ किसके द्वारा डेवलप किया गया है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा डेवलप डेवलप किया गया है। एक तरह का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, यह जो है से आपका प्रेजेंटिंग सॉफ्टवेयर है। जैसे मैं ये लेक्चर को आपके समक्ष जो है से प्रेजेंट कर रहा हूँ तो ये एक प्रेजेंटिंग सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल में आता है। ओके, याद रख लें। और स्लाइड्स क्या होता है, स्लाइड से भी क्वेश्चन आपसे पूछते हैं कि आखिर स्लाइड होता क्या है। तो जो जो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट है उसके जो पेज होते हैं ना उसी को आप लोग स्लाइड्स बोलते हैं। क्लियर। माइक्रोसॉफ्ट में जो पेज देखते हैं उसको आप लोग स्लाइड्स बोलते हैं, और जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है उसका पेज वगैरह होता है उसको आप लोग सीट के नाम से जानते हैं। और ग्रुप ऑफ सीट्स को आप लोग क्या बोलते हैं, ग्रुप ऑफ सीट्स को आप लोग वर्कबुक बोलते हैं। ms excel में यहाँ पे चल रहा है ms powerpoint. सारे के सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। उससे पहले एक टर्म्स को यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ। एक इंपॉर्टेंट टर्म्स है हैंड आउट्स। अब हैंड आउट्स क्या होता है इसको समझ लीजिएगा। जैसे कि मान लेते हैं कि कोई एम एस पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का कोई हार्ड कॉपी है, यानी उसको मैं पेपर पर प्रिंट करके आपको दे दिया, तो उसको जैसे हैंड आउट्स के नाम से जाना जाता है ना। तो याद रखिएगा पेपर कॉपीज ऑफ जो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है उसको जैसे हैंड आउट के नाम से जाना जाता है। मैं जो लेक्चर बना रहा था तो हैंड आउट जो वर्ड था ना बार बार आ रहा था, तो मैं सोचा कि आपके समझ क्यों नहीं इसको डिस्कस कर दिया जाए। तो हैंड आउट्स के बारे में याद रखिएगा, paper copies of P P T presentation को आप लोग बोलते हैं। और किसी चीज़ का अगर पेपर कॉपी होता है तो वो उसका हार्ड कॉपी होता है जिसको आप लोग टच करते हैं। Soft copy can not be touched. Question number second, Microsoft Access, Oracle and S Q L are example of. जैसे कि मैं पहले भी आपको बता चुका था कि माइक्रोसॉफ्ट जो एक्सेस है एक डी बी एम एस का एग्जाम्पल है, यानी कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का एग्जाम्पल है। उसके अलोंग ओरेकल एंड एसक्यूएल भी एग्जाम्पल में है। तो ये किसके एग्जाम्पल आएंगे, फाइल डेटाबेस, टेम्पलेट, एट्रीब्यूट या फिर रिलेशनल डेटाबेस। यह जो एग्जाम्पल है वह ऑप्शन नंबर डी यानी कि रिलेशनल डेटाबेस के एग्जाम्पल है। यह रिलेशनल डेटाबेस आखिर होता क्या है? रिलेशन डेटाबेस में देखिए होता है कि बहुत सारा डेटा का या कलेक्शन होता है, लेकिन वो जो जितने सारे डेटा हैं एक दूसरे में कुछ रिलेशन होता है, एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होता है, उन लोग बीच कुछ रिलेशन होता है। That's why it is named so ना कि यह रिलेशनल डेटाबेस का एग्जाम्पल है Microsoft Access, Oracle and S Q L. इसको याद रखिएगा। देखिए फाइल डेटाबेस जो होता है उसमें नॉर्मल रूप से आप लोग जो जो टेबल वगैरह जो आप लोग जनरली वगैरह क्रिएट कर सकते हैं, या अलग अलग तरह से फ्लैट डेटा के बारे में अगर सॉरी बात करें, जो फ्लैट डेटा होता है ना वहाँ पे आप लोग को रिलेशन जो फाइल डेटाबेस है आ जाएगा। जैसे मैं जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस है वो भी जो है से फ्लैट जो फाइल डेटा है उसको जो है से क्रिएट करने के लिए आप लोग यूज कर सकते हैं, फ्लैट फाइल डेटाबेस उसको क्रिएट करने के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस है, ओरेकल और एसक्यूएल सारा के साथ में दिया दिया हुआ था, इसलिए रिलेशनल डेटाबेस के एग्जाम्पल में सही आंसर जाएगा। और, और सिर्फ और सिर्फ अगर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस रहे ना तो वो फाइल डेटाबेस के भी एग्जाम्पल में आ जाएगा ना। चलिए बाकी फाइल डेटाबेस क्रिएट किस किससे यूज कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस से कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से कर सकते हैं, फिर होता है एक फाइल मेकर आता है उसे कर सकते हैं, फाइल मेकर प्रो वगैरह होता है उसे वगैरह कर सकता है। एट्रीब्यूट में टेबल वगैरह जनरली यूज होता है ना, इसको याद रखें। ओके, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस ये भी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का भी एग्जांपल है, इसको आप लोग याद रख सकते हैं। और ओरेकल ने एक जनरली एक कंपनी भी है, आप लोग देखिएगा। और एसक्यूएल के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं ना। चलिए एसक्यूएल से क्वेश्चन कैसे आता है मैं आपको बताता हूँ। एसक्यूएल का पहले तो फुल फॉर्म याद रख लीजिएगा कि एसक्यूएल जो कमांड होता है उसका फुल फॉर्म होता है स्ट्रक्चर्ड एंड क्वेरी लैंग्वेज। जो स्ट्रक्चर एंड क्वेरी लैंग्वेज में इस तरह के कुछ कुछ कमांड है, D D L, D M L, D C L और T C T C L, सबका फुल फॉर्म के साथ साथ इसका जो कोई कोई कमांड इसमें आता है उसको याद रखिएगा। क्वेश्चन आपको ना छाटने के लिए दे देंगे कि इनमें से कौन जो है डी एम एल के अंतर्गत नहीं आता है, सेलेक्ट, इंसर्ट, अपडेट और एक ऑप्शन डाल देंगे सेव प्रिंट, तो सेव प्रिंट नहीं होगा क्योंकि यह टी सी एल में आता है। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको डालते हैं। चलिए देख लेते हैं। डी डी एल का फुल फॉर्म होता है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। इसमें आपको क्रिएट, अल्टर, ड्रॉप, ट्रंकेट और रीनेम कमांड देखेंगे। ट्रंकेट मतलब छाटना भी होता है ना।
डी एम एल होता है data manipulation language. Data manipulation मतलब हेर फेर करना होता है, बहुत सारा चीज़ में मैनिपुलेशन होता है ना, आप लोग पढ़े होंगे कि मैनिपुलेशन हो रहा है तो हेर फेर होता है जनरली। तो डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज में सेलेक्ट, इंसर्ट, अपडेट और डिलीट, ये सब ऑप्शन जो है कमांड आपको देखने को मिलने वाला है। T C L sorry D C L जो होता है वो होता है आपका डेटा कम्युनिकेशन लैंग्वेज। तो डेटा जो कम्युनिकेशन लैंग्वेज है इसमें आपको ग्रांट और रिवोक ऑप्शन देखने को मिलेगा। रिवोक का क्या ऑप्शन होता है बताइए जरा, देखते हैं कि इंग्लिश आप लोग कितना पढ़ रहे हैं, रिवोक का क्या मतलब होता है। टी सी एल होता है transaction transaction control language. Transaction control language में आपको देखने को मिलेगा कॉमिट, रोल बैक और सेव प्रिंट, इस तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो सबको थोड़ा सा ना इसका कमांड याद रखिएगा, छांटने के लिए देता है कि कौन जो है इसमें नहीं है। डिलीट जो है डी एम एल में आता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। Question three, the C language was developed by. बोला जा रहा है जो सी लैंग्वेज है किसके द्वारा विकसित किया है। कुछ कुछ ऑर्गेनाइजेशन भी हैं और कुछ पर्सन्स का नेम भी है। ऑप्शंस है Microsoft, Alan Turing, Dennis Ritchie या फिर ब्लैस पास्कल। सही आंसर ऑप्शन सी, जो डेनिस एम जो रिटची हैं यह एक अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं, उन्हीं के द्वारा सी लैंग्वेज को डेवलप किया गया है। सी लैंग्वेज आपको पता होगा along with Java, Pascal, C plus plus एक हाई लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल में है सारे, तो इसको याद रखें। बाकी सी लैंग्वेज को mother of all the programming languages बोला जाता है। जितने भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसका मदर किसको बोला जाता है? सी लैंग्वेज को। क्योंकि सी लैंग्वेज को देखिएगा दूसरा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को डेवलप करने के लिए, कोई ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह है तो उसको बनाने के लिए आप लोग जो है इसका काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं। तो याद रखिएगा सी लैंग्वेज को मदर ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी कहा जाता है, या डेनिस एम रिटची के द्वारा डेवलप किया हुआ है। चलिए माइक्रोसॉफ्ट कंपनी तो पता होगा आपको, बहुत फेमस वगैरह है। तो माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी है इसको चार अप्रैल का डेट थोड़ा सा याद रख लीजिएगा क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चार अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर इस कंपनी को फाउंड किया गया था, इसको याद रख सकते हैं। बिल गेट्स ऑल और जो है से एक है आपका पॉल एलन, दोनों के द्वारा जो है से आपको किया गया था ना। पॉल एलन और बिल गेट्स दोनों हैं। पॉल एलन को कोई याद नहीं रखता लेकिन वो भी हैं। एलन ट्यूरिंग के बारे में याद रखिएगा, जो एलन ट्यूरिंग देखने को मिलते हैं वो आपको फादर ऑफ कंप्यूटर साइंस कहा जाता है ना। Alan Turing is known as the father of computer science, याद रख सकते हैं। बाकी फादर ऑफ पर्सनल कंप्यूटर आप किसको बोलते हैं? तो फादर ऑफ जो पर्सनल कंप्यूटर बोला जाता है वो आपको एडवर्ड रॉबर्ट्स को बोला जाता है। कुछ कुछ चीज़ याद रख लीजिएगा ना। चलिए आंसर इसका सी हो गया, सारा चीज़ हो चुका है। चलिए डेनिस रिटची, सी लैंग्वेज याद रख सकते हैं, एक हाई लेवल लैंग्वेज है, मदर ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोला जाता है। Question four, artificial intelligence is about. Artificial intelligence किस चीज़ के बारे में बात करता है? Playing a game on computer, computer पर कोई गेम को खेलने के बारे में है।
Programming on machine with your own language, अपना कोई भाषा का यूज करके जैसे प्रोग्रामिंग करना किसी मशीन पर। मेकिंग अ मशीन इंटेलिजेंट, किसी मशीन को स्मार्ट बना देना, इंटेलिजेंट बना देना। Putting your intelligence in machine, machine में अपना इंटेलिजेंस को पुट कर देना। क्या होगा? ऑप्शन सी और डी थोड़ा सा आपको सिमिलर लग रहा होगा, इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा, मेकिंग अ मशीन इंटेलिजेंट। अगर मान लेते हैं कि कोई मशीन को इंटेलिजेंट बनाना जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कहा जाता है, न कि आपका जो इंटेलिजेंस है उसको मशीन में डाल देना, उसको नहीं बोलते हैं। ओके, जैसे कि मान लेते हैं कोई पर्सन का इंटेलिजेंस मैं डाल दूँ, तो इसका क्या गारंटी है कि जो है वो आदमी जो है ज़्यादा स्मार्ट होगा, इसका तो कोई गारंटी वारंटी है नहीं। तो किसी मशीन को इंटेलिजेंट बनाना ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है। जैसे कि आप लोग बहुत सारा देखे होंगे रोबोट वगैरह के बारे में कि आप अपने अनुसार वह काम करता है। जैसे आप लोग आर्यमान वगैरह देखें कभी, आर्यमान वगैरह नहीं देखे हैं? देखिएगा कभी आर्यमान वगैरह। तो अब छोटे बच्चे में हम लोग सब देखा करते थे, तो वहाँ पे एक टोबो होता है, तो टोबो देखिए अपने आप जैसे काम करता रहता था, यानी कि जो रोबोट होता है ना उसके जैसा काम करता है, तो वह एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एग्जाम्पल है। ड्राइवरलेस कार आ रहा है तो वह एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काम है, समझ गए। तो इस तरह से होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। फादर ऑफ जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है वह जॉन मैकार्थी को बोला जाता है ना। जो जॉन मैकार्थी हैं, नाम देख लीजिएगा जॉन मैकार्थी, तो जॉन जो मैकार्थी मैकार्थी हैं उनको जो है फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नाम से जाना जाता है। बाकी मैं फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर को, को भी बता देता हूँ। जो सेमर क्रे देखने को मिल रहा है वो फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर के नाम से जाना जाता है, इनके बारे में आइडिया रख लीजिएगा। और इंडिया में जो फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर कौन है, उनका नाम है विजय पी भाटकर ना। तो विजय पी जो भाटकर हैं तो वह जैसे फादर ऑफ सुपर कंप्यूटर के नाम से जाना जाते हैं इंडिया में। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन था? तो भारत का सुपर पहला सुपर कंप्यूटर था परम एट थाउजेंड, जो कि नाइनटीन नाइंटी वन में इसको लॉन्च किया गया था परम एट थाउजेंड को। और परम टेन थाउजेंड कब आया था? नाइनटीन नाइंटी एट में, इसको याद रख सकते हैं। चलिए, विश्व का भी सबसे फास्ट, मतलब बोल सकते हैं सबसे फास्ट सुपर कंप्यूटर कौन है, उसका नाम है फ्रंटियर, अमेरिका का है, वन पॉइंट वन एक्साफ्लॉप्स में उसका स्पीड है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आता है, bitcoin is created by. Bitcoin जो है किसके द्वारा क्रिएट किया गया? बिटकॉइन बहुत हो हल्ला में रहता है, आप लोग को पता होगा, एक डिजिटल करेंसी का एग्जाम्पल आता है। तो किसके द्वारा क्रिएट किया गया है? सैफदियन एमस, उसके बाद है विटालिक, उसके बाद सतोशी नाकामोटो, और उसके बाद यह माइक्रोसॉफ्ट जो है माइक्रो जो बिटकॉइन को क्रिएट किया है। सही आंसर इसका सतोशी नाकामोटो हो जाएगा ना। सतोशी नाकामोटो कहा जाता है। देखिए एक ना एक तक सीडोनॉम है, यानी कि एक ऐसा गुमनाम बोल सकते हैं आप लोग। बिटकॉइन कौन क्रिएट किया इसके बारे में ओरिजिनली जानकारी है ही नहीं कि कौन जो है इसके द्वारा क्रिएट किया है, लेकिन एक सीडो नाम है कि हाँ सतोशी नाकामोटो जो है से क्रिएट किया है। नाम से आपको लग रहा होगा कि ये जापानीज है ना। चलिए, जैसा बोला जाए जापान के पर्सन द्वारा जो है बिटकॉइन को लॉन्च किया है। बिटकॉइन का कुछ सिंबल देखिएगा तो इस तरह से देखने को मिलेगा, आप लोग को आइडिया होगा बिटकॉइन वगैरह। और बहुत सारे लोग आप लोग डिजिटल करेंसी में भी इन्वेस्ट वगैरह किए हैं, मैं भी किया हूँ। या बिटकॉइन दो हज़ार आठ में लॉन्च हुआ ना, तो इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया रख सकते हैं। पर्सन है सतोशी नाकामोटो ना। मैं पहले सोचा था मैं संतोषी है क्या, तो मैं तो एक बार कंफ्यूज भी कर गया था, यह सतोशी है।
दो हज़ार आठ में लॉन्च किया गया। दो हज़ार आठ में दो इंपॉर्टेंट काम हुआ था, क्या क्या? पहले तो गूगल का जो क्रोम आप लोग ब्राउजर देख रहे हैं वह लॉन्च हुआ था, गूगल क्रोम, आप लोग आइडिया होगा गूगल क्रोम के नाम से सिंपली क्रोम भी बोला जाता है। और एक हुआ था एंड्रॉयड का वर्जन नंबर वन, तो एंड्रॉयड जो एंड्रॉयड जो है एंड्रॉयड वन पॉइंट जीरो वह लॉन्च हुआ था उसको। एंड्रॉयड का भी latest version twelve point zero चल रहा है ना, इसको आइडिया रखिएगा। जो लेटेस्ट वर्जन वगैरह चलता है उस सब आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं, और फर्स्ट टाइम कुछ होता है तो वह तो ऑटोमेटिकली आप लोगों को पता होगा, इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। तो गूगल क्रोम भी दो हज़ार आठ में लॉन्च हुआ था। और जो एंड्रॉयड जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम एक लाइनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, जो कि मोबाइल के लिए काम करता है जनरली। ओके, तो एंड्रॉयड और क्रोम दोनों दो हज़ार आठ में ही आया था और दोनों गूगल के द्वारा लॉन्च किया हुआ है ना। चलिए, एंड्रॉयड और क्रोम, क्रोम एक वेब ब्राउजर है जबकि एंड्रॉयड जैसे एक ऑपरेटिंग सिस्टम है ना। Python language was created in, Python language जो है कब क्रिएट किया गया था? Nineteen ninety, nineteen ninety one, nineteen ninety two या नाइनटीन नाइनटी थ्री। इसका काम तो बहुत पहले से चल रहा था, लेकिन जिसका जो फर्स्ट जो सक्सेसफुल वर्जन निकल कर आया था पाइथन लैंग्वेज का, वो देख सकते हैं पाइथन लैंग्वेज बन के आया था वह नाइनटीन नाइनटी वन में आया था। पाइथन तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, एक हाई लेवल लैंग्वेज का एग्जाम्पल में आता है। अच्छा, पाइथन लैंग्वेज का यूज आप लोग कहाँ करते हैं, एक दो पॉइंट जरा बताइए। पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा तो यहाँ पे डाल दूंगा, पीडीएफ लोग डाउनलोड कीजिएगा तो यहाँ पे डाल दूंगा कि पाइथन लैंग्वेज का क्या यूज होता है। आप लोग बताइए जरा, देखते हैं किसको पता है पाइथन लैंग्वेज यूज। और हाँ, जो पाइथन लैंग्वेज जो क्रिएट किया गया था उनका नाम था गुइदो वान रोसम ना, गुइदो वान रोसम के द्वारा जो है पाइथन लैंग्वेज को डेवलप किया गया था नाइनटीन नाइनटी वन में। Question seven, which of the following allows the user to store, organize, calculate and manipulate the available data in tabular format? Notepad, M S Word, M S Excel या फिर माइक्रोसॉफ्ट पावरपॉइंट। मुझे लगता है ना कि आप लोग को यह पता चल जाएगा। जैसे ही टेबल वर्ड आप लोग सुने होंगे ना, तो मेरा लेक्चर को अगर ध्यान से सुनते होंगे तो इसका आंसर आप लोग को मिल गया होगा। ओके, तो which of the following allows to user store, organize, calculate and manipulate the available data in a tabular form. तो टेबुलर फॉर्म में करने के लिए आप लोग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एग्जाम्पल आप लोग ले सकते हैं। ठीक है, तो ये काम कर देगा आपको। नोटपैड तो आपको सिंपली टेक्स्ट एडिटर है ना। नोटपैड क्या है? नोटपैड जो है एक तरह का टेक्स्ट एडिटर है, टेक्स्ट वगैरह आप लोग लिख वगैरह सकते हैं वहाँ पे। और जो ms word है एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। ms word से भी आज क्वेश्चन देखने को मिलेगा कुछ कुछ। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है से एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। एक्सेल आप लोग को पता चल होगा डेटा प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। तो बहुत सारा डेटा को देखिए यहाँ पे स्टोर, ऑर्गेनाइज, कैलकुलेट, मैनिपुलेट, ये सारा क्या है, ये सब डेटा प्रोसेसिंग के अंतर्गत आता है। तो एक तरह का डेटा प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है ms excel. और माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट तो आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यह एक प्रेजेंटिंग सॉफ्टवेयर है जिसमें आप ये लेक्चर देख रहे हैं और ms powerpoint में ही बनाया हुआ है। उसके बाद बच जाता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस बच जाता है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस कैसा एक सॉफ्टवेयर है? तो एक तरह का जो है डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है, यानी कि ये डी बी एम एस का एग्जाम्पल होता है ना, D B M S database management system का यह एग्जाम्पल है। और सारे के सारे देखने को मिल रहा होगा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं, वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस। ठीक है, इसको याद रखिएगा, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है सारे। क्वेश्चन एट, अरे भाई अच्छा चलिए, अब इसको दिखना नहीं था ना, ये दिख गया है, फिर भी चलिए चलते हैं। The pattern of printed lines on most products are called. बोला जा रहा है कि आप लोग देखेंगे कि बहुत सारा प्रोडक्ट वगैरह होता है तो उसमें आपको प्रिंटेड लाइन देखने को मिलता है इस तरह से कुछ, तो इस तरह से कोई चीज़ दिखता है तो उसको आप लोग किस नाम से जानते हैं? प्राइस, स्ट्रिपिंग, स्कैनर्स या फिर बार कोड्स, किस नाम से आप लोग जानते हैं? देखिए इसको आप लोग बार कोड्स के नाम से जानते हैं। मुझे लगता है कि यह क्वेश्चन ईजी हो गया हो गया होगा जब आप इसको देख लिए होंगे। तो यह बार कोड के एग्जाम्पल आता है और बार कोड के जब आता है तो इसको पढ़ने के लिए आप लोग स्कैनर का यूज करते हैं ना, याद रखिएगा। बार कोड रीडर आता है तो उसको आप लोग स्कैनिंग डिवाइस होता है, तो बार कोड रीडर को रीड करने के लिए स्कैनर का प्रयोग कर सकते हैं। बार कोड में देखिए रिलेटेड जो होता है ना, जितना भी प्रोडक्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन होता है ना, सारा चीज़ इसमें मेंशन रहता है वगैरह। प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी आप, आप लोग प्रोडक्ट वगैरह है तो उससे रिलेटेड सारा चीज़ मेंशन रहता है बार कोड वगैरह में, आप लोग देखे होंगे। और इसको स्कैनिंग मशीन से इसको स्कैन कर सकते हैं, यानी कि स्कैनर जो होता है एक तरह का इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नाइन आता है, which of the following protocols is use to retrieve emails. Retrieve emails का मतलब होता है ईमेल को आप लोग पुनः प्राप्त करना, तो उसके लिए क्या क्या यूज करते हैं? S N M P, I M A P, F T P या फिर टी सी पी का यूज करते हैं। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, I M A P. देखिए I M A P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट मैसेज एक्सेस प्रोटोकॉल। तो internet message access message access protocol होता है, तो इसका यूज करके आप लोग ईमेल वगैरह जो है आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। पुनः से देख लीजिएगा, बाकी सारा का फुल फॉर्म देख लें जरा। प्रोटोकॉल के यहाँ पे स्पेलिंग ना गलत हो गया है थोड़ा सा, डबल एल नहीं होगा, इसको पी डी एफ में सही कर दूंगा। सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल होता है एस एन एम पी का, एफ टी पी होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल और टी सी पी होता है transmission control protocol. Full form को भी आप लोग को ध्यान दे देना है, एक से दो तो फुल फॉर्म आपसे कम पूछ ही देते हैं कंप्यूटर में ना, देखिएगा तो एक से दो क्वेश्चन आपसे फुल फॉर्म पूछ देंगे। सी जी एल के एग्जाम देखिएगा प्रीवियस में आपको डब्ल्यू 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 इस तरह का जो है फुल फॉर्म वगैरह पूछ कर रखे हैं ना, या देखिएगा I M A P use हो जाएगा, internet message access protocol. Question ten, what is the full form of P G A? P G का फुल फॉर्म बताना है, portal graphics array, personal graphics array, personal giga array या फिर प्रोफेशनल ग्राफिक्स एरे। सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रोफेशनल ग्राफिक्स एरे इसका सही फुल फॉर्म होता है। कहीं कहीं देखा जाए तो इसको ना पी जी सी के नाम से भी जाना जाता है। पी जी सी इसका फुल फॉर्म होता है पर्सनल ग्राफिक्स, उसके बाद होता है सी फॉर कंट्रोलर, तो पर्सनल ग्राफिक कंट्रोलर भी, पर्सनल ग्राफिक्स एरे भी उसको बोला जाता है। या देखिएगा तो पर्सनल ग्राफिक्स एडेप्टर के एरे की जगह पर ना वर्ड एडेप्टर भी यूज हो सकता है, तो ये भी इसका फुल फॉर्म होता है। तो अगर कुछ भी दे दे तो समझ लीजिएगा, ये पी जी सी मतलब पी जी ए ही होता है। पर्सनल ग्राफिक्स एरे अगर आप लोग देखे हैं, सी ए डी का नाम सुने हैं, कैस्केडिंग एडेड डिजाइन, तो उसके लिए यह काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है cascading aided design.
आंसर देख लीजिएगा, इसका डी हो गया, फुल फॉर्म याद रखें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। If you want to add a caption to a table where should you look. अच्छा, ms word का एग्जांपल है कि अगर मान लेते हैं कोई कैप्शन अगर आपको यूज करना है किसी टेबल में तो आप लोग कहाँ देखिएगा, यानी कि कौन सा टैब में आप लोग जाइएगा, insert tab, design tab, reference tab या फिर लेआउट टैब। सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ये जो रेफरेंस टैब है वहीं पे जो है आपको देखने को मिलेगा लेबल वगैरह, सॉरी जो टेबल में जो कैप्शन डाला है वहीं पे कैप्शन एक तरह का देखिए बोला जाए तो नंबर लेबल होता है। जैसे आप लोग को बुक वगैरह देखे हैं तो उसमें लिखा रहता है टेबल फाइव पॉइंट टू वगैरह, कुछ table five point two, five point three, तो उसको आप लोग बोल सकते हैं नंबर्ड लेवल। तो उसी तरह के लिए यहाँ पे कैप्शन बोला जाता है, तो आपको रेफरेंस टैब में देखने को मिलेगा। आइए इसको आप लोग को बताता हूँ कैसे देखने को मिलेगा। आप लोग को देखने को मिल रहा होगा एक वर्ड एम एस वर्ड का एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे आप लोग को बहुत सारा टैब दिख रहा दिख रहा होगा, जैसे होम टैब है आपका, इंसर्ट टैब होगा, डिजाइन टैब है, पेज लेआउट टैब है। तो यहाँ पे जो रेफरेंस टैब है उसमें आप लोग देख लीजिए, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। रेफरेंस टैब में आप लोग को इंसर्ट कैप्शन का यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है। तो रेफरेंस टैब में जो है इंसर्ट कैप्शन है, तो वहाँ यहाँ से इसको ऐड किया जा सकता है। ओके, चलिए आंसर इसका सी हो गया, इंसर्ट रेफरेंस टैब। एक टैब एक और एग्जाम्पल आ जाने वाला है। क्वेश्चन ट्वेल्व आता है, which of the following is use to give single space line in Word. Word मतलब सिंपली अगर बोल देगा तो ms word आप लोग समझिएगा। तो ms word में जो अगर सिंगल स्पेस लाइन देना है तो उसके लिए किसका यूज करेंगे, सही इसका आंसर डी हो जाएगा, कंट्रोल प्लस वन जो है सिंगल स्पेस लाइन देने के लिए यूज होता है वर्ड के बीच में। ओके, एफ ट्वेल्व वगैरह देखिए सेव एज और डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए यूज होता है। एफ वन तो देखिए एफ वन में कोई भी एक एप्लीकेशन अगर देखिएगा ms word, powerpoint वगैरह कहीं भी, एफ वन का यूज हेल्प के लिए यूज होता है ना। ए फाइव वगैरह देखिए एक तरह का तो स्लाइड्स वगैरह होता है, उसके लिए भी यूज कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में। और एम एस जो ए फाइव वगैरह होता है उसका यूज अगर मान लेते हैं कोई अगर पेज वगैरह पे कहीं आप हैं, जैसे कि रिफ्रेश वगैरह के लिए यूज होता है, या कोई वेब ब्राउजर वगैरह पे है तो उसको रिलोड करने के लिए बोले तो भी वहाँ पे ए फाइव ही यूज होता है। ओके, एफ सेबल जो है स्पेलिंग और ग्रामर चेक के लिए यूज होता है ना। कुछ कुछ चीज़ आप लोग याद रख सकते हैं। सही आंसर कंट्रोल प्लस वन हो गया। सिंगल स्पेस लाइन के लिए आपको कंट्रोल प्लस वन दबाना पड़ेगा। Question thirteen, which of the following is used to select page size. Page size को सेलेक्ट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, home tab, page layout tab, design tab या फिर इंसर्ट टैब। पेज साइज तो आपको पता होगा, ए फोर साइज आप लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, तो ए फोर सीट का साइज होता है जो आप लोग जनरली खरीदते होंगे। तो अलग अलग साइज का जो आता है पेज, तो वो चीज़ उसका पेज साइज वो करने के लिए किस ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा, home tab, page layout tab, design tab या फिर इंसर्ट टैब। सही आंसर इसका भी होगा ना, पेज लेआउट टैब में ही देखने को मिलेगा। आइए कुछ चर्चा कर लेते हैं डायग्राम की हेल्प से। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे टैब देखने को मिला, होम टैब हो गया, इंसर्ट टैब, इंसर्ट टैब में टेबल वगैरह ऐड होता है जनरली।
उसका पेज लेआउट टैब वगैरह है, तो पेज लेआउट टैब में देखिए यहाँ पे जो साइज दिख रहा है ना, तो पेज लेआउट टैब में साइज, तो इस साइज वाला ऑप्शन में ही जो है आप लोगों को साइज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा कि पेज का साइज को क्या रखना है। ओके, बाकी यहाँ पे देख सकते हैं मार्जिन वगैरह है, तो मार्जिन वगैरह भी देखने को मिलेगा, लेफ्ट राइट मार्जिन वगैरह आपको आपको शॉर्टकट ट्रिक ही बताया था आपको, मतलब जो शॉर्टकट की होता है वही बताया था आपको, <laughs> ट्रिक बोला गया, शॉर्टकट कीज बताया था, तो भी देख लीजिएगा मार्जिन के लिए क्या यूज होता है। लेक्चर सब चेकआउट कीजिए, मिल जाएगा। तो यही साइज मिल गया। बाकी ओरिएंटेशन को भी अब याद रखिएगा, इसको मैं ऑलरेडी एक लेक्चर में बता चुका हूँ। आज डायग्राम के हेल्प से देख लीजिए कि पेज लेआउट जो टैब है उसमें ओरिएंटेशन देखने को मिलता है। ओरिएंटेशन आपको पता होगा दो तरह का ओरिएंटेशन होता है, इस तरह का और इस तरह का। एक होता है पोर्ट्रेट मोड, एक होता है आपको लैंडस्केप मोड। तो पोर्ट्रेट मोड जो वर्टिकल मोड होता है उसको आप लोग पोर्ट्रेट मोड बोलते हैं, और जो हॉरिजॉन्टल मोड होता है उसको आप लोग लैंडस्केप मोड बोलते हैं। तो दो तरह का मोड आप लोग को देखने को मिलता है ना। तो अभी जैसे मैं लेक्चर आप लोग अगर ज़्यादा चांस देख रहे होंगे तो आप मोबाइल को अपने पोर्ट्रेट मोड में रखें, क्योंकि पोर्ट्रेट मोड में आपको फुल स्क्रीन में दिखता है। ओके, चलिए, तो सही चीज़ हो गया आपका ऑप्शन नंबर बी, बी इसका सही आंसर हो चुका है। सारा चीज़ को ध्यान से देख लें सारा टैब वगैरह में। Which of the following programming language is used to create M S Word? ध्यान दीजिए, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड को क्रिएट करने के लिए किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का प्रयोग किया गया है। C, C plus plus, Python या फिर जावा। सही आंसर इसका बी होगा। जो C language, C plus plus language देखने को मिल रहा है, यह जो है आपको एम एस वर्ड को क्रिएट करने के लिए यूज किया गया था ना, एक हाई लेवल लैंग्वेज का एग्जाम्पल है। ओके, चलिए पाइथन, जावा वगैरह सारे के सारे यहाँ पे जितने भी मेंशन है सारे हाई लेवल लैंग्वेज के एग्जाम्पल है ना। जावा लैंग्वेज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं पहले भी आपको बताया था। जो जावा लैंग्वेज है ये आपको अभी वेब बेस्ड एप्लीकेशन वगैरह है या मल्टी जो मल्टीमीडिया वेब पेजेस होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा जो है ये पॉपुलर है ना, डायनेमिक बनाने के लिए यूज कर सकते हैं आप लोग इसको। कोबोल का यूज कहाँ करते हैं, कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज करते हैं। ओके, उसका जो फोर्ट्रन लैंग्वेज होता है, फोर्ट्रन, उसका यूज करते हैं आप लोग साइंटिफिक पर्पज़ के लिए। तो ये सब कुछ कुछ याद रख सकते हैं। Answer is B. Which of the following is not a correct version of Windows operating system? ये क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता है कि नहीं पता <laughs> मुझे नहीं पता, बट आपको पता होना चाहिए। Windows seven, Windows eight, Windows nine और विंडोज टेन सारा को ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन है, तो इसमें एक ऑपरेटिंग सिस्टम आया ही नहीं था, तो सही वर्जन ये होगा कैसे ना। तो आप लोगों को पता है क्या कि विंडोज़ का कौन सा वर्जन नहीं आया था? तो विंडोज़ का देखिएगा जो वर्जन नाइन है वह नहीं आया था। एक क्वेश्चन आपने लिया है, जो एप्पल देखे हैं, एप्पल का आईफोन देखते होंगे टेन वगैरह, तो एप्पल का कौन सा जो है से जो है से एप्पल टेन, इलेवन, ट्वेल्व या कौन सा एप्पल थर्टीन अभी चल रहा होगा आप लोग का आईफोन वगैरह, तो उसका कौन सा वर्जन नहीं आया था ये पता है आपको? बताइए जरा, देखते हैं। दो चार क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो पार्टिसिपेट किया कीजिए, मुझे ही मजा आएगा, और एक दूसरे को देखकर सब लोग भी आंसर देना शुरू करेंगे। तो ये मत सोचिए कि कोई नहीं दे रहा है, कोई देता नहीं है, पता नहीं क्यों नहीं देते हैं। तो स्टार्ट कीजिए एक दो पर्सन, धीरे धीरे सब कोई देना शुरू कर देंगे। अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूँ, तो बताइए कि आईफोन का कौन सा वर्जन नहीं आया है।
विंडोज़ नाइन यहाँ पे नहीं आया था। विंडोज़ एट के बाद सीधे विंडोज़ टेन आ गया था। अब मैं आपको थोड़ा सा विंडोज़ का इतिहास में बता देता हूँ, आप लोग थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। जैसे विंडोज़ का पहला ऑपरेटिंग सिस्टम का जो वर्जन था वह नाइनटीन एटी फाइव में इसको लॉन्च किया गया था। जब माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का स्थापना हुआ था चार अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को, उसके दस साल के बाद जो है से विंडोज़ का पहला जो है से वर्जन आया था नाइनटीन एटी फाइव में, विंडोज़ वन। उसका जो लेटेस्ट वगैरह है पता चल गया कि विंडोज़ जो है से नाइन आया नहीं था। उसके बाद विंडोज़ टेन जो दो हज़ार पंद्रह में आया, विंडोज़ टेन है तो दो हज़ार पंद्रह में आया, इसको याद रख सकते हैं। और अभी लेटेस्ट जो विंडोज़ का वर्जन चल रहा है वो विंडो इलेवन चल रहा है। विंडो इलेवन को अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में इसको लॉन्च किया गया है, याद रख सकते हैं। और विंडोज़ सारा का सारा जो देखने को मिल रहा है वह माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा है ना, एक ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल है। चलिए समझ चुके हैं सारा चीज़ विंडो का इतिहास मैं आपको बता दिया। यही आज की क्लास है को इतना ही रखते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट भी जरूर करें। जो क्वेश्चन वगैरह पूछता हूँ, फालतू चीज़ करना कोई ज़रूरत नहीं है। टाइम को अपना इफेक्टिवली यूटिलाइज कीजिए। अगर यह लेक्चर लाइबल लगता है शेयर करने के लायक और लाइक करने के लायक तो ज़रूर करें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे भारतम, जय हिंद।